आज की इस वीडियो में हम trading का वो strategy सीखेंगे जिस strategy की वजह से कोई भी बंदा गरीब नहीं रहेगा। मैं चाहता हूं कि तुम एक महीना बाद आके कमेंट करो, सेम इस strategy को तुम अपनाओ और मुझे अपना trading का पोर्टफोलियो दिखाओ। अगर तुम्हारा प्रिंसिपल इन्वेस्टमेंट डबल ना हुआ तो मुझे कहना कि ये strategy सही नहीं थी। आज हम बात करेंगे ऐसी स्ट्रेटजीज के बारे में कि वो आपका trading जर्नी एक डिफरेंट लेवल पे लेके चलेगा। ये एक मल्टी millionaire अपने एक्सपीरियंस से और नंबर से आपको ये strategy देगा। नंबर नेवर लाइज। तुम्हारी जान तुम्हें झूठ बोल सकती है, जानू मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ। तुम्हारी बीवी झूठ बोल सकती है, गुलबदीन खान मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ, लेकिन नंबर नेवर लाइज, नंबर झूठ नहीं बोलते। दुनिया shahid anwar झूठ बोल सकता है, तुम झूठ बोल सकते हो, सब हर बंदा झूठ बोल सकता है, लेकिन नंबर झूठ नहीं बोलते। हमेशा एक कंपनी का एनालिसिस और अपना investment based on the company numbers करो, क्योंकि कोई भी बंदा नंबर्स को झूठी नंबर्स दो टके की सोच मत रखो और हमेशा दो टके की स्टॉक्स भी बाय मत करो। पेनी स्टॉक्स गरीब लोग दो टके के लोगों के स्टॉक्स हैं, पेनी स्टॉक्स को मत बाय करो। आज जो strategy मैं आपको बताने वाला हूं ये ब्लू चिप स्टॉक्स क्या strategy है, और इस strategy की वजह से मैं जितने भी बच्चे हैं इनको गारंटी देता हूं कि बच्चों तुम मल्टी millionaire क्या, एक दिन आएगा तुम मल्टी बिलियनर बनोगे। हम बात करते हैं एयरबीएनबी के टिकर के बारे में। सबसे पहले अगर एक कंपनी को आपने स्टडी करना है, उसमें इन्वेस्टमेंट करना है, हर एक कंपनी का बैलेंस शीट देखो कि कंपनी का बैलेंस शीट क्या कहता है। अगर shahid anwar तुम्हारे पास आए और कहे कि shahid anwar LLC में इन्वेस्टमेंट करो, तुम्हारी इन्वेस्टमेंट अच्छी हो जाएगी, लाजमी बात है, if you are smart तुम मुझसे पूछोगे कि भाई बैलेंस शीट दिखाओ, मुझे बैलेंस शीट देखना है, कैश ऑन हैंड कितना है, प्रोडक्शन कैसा जा रहा है, That's it. तो बात करते हैं एयरबीएनबी। आज का हमारा टॉपिक ओनली एयरबीएनबी है, that's it. और तुम्हारी trading की जर्नी भी एयरबीएनबी से शुरू होगी। I know Airbnb का स्टॉक जो है एक सौ अट्ठाईस डॉलर का है। तुम कहो कि शाहिद भाई मेरे पास तो दस स्टॉक खरीदने के पैसे भी नहीं। मैं चाहता हूं अगर तुम्हारे पास एक स्टॉक की भी पैसे हो, एक शेयर खरीदो। I want you to buy fractions छोटे से शुरू करो। तुम shahid anwar नहीं हो कि तुम्हारे बाइंग पावर में जो है एक लाख दो लाख हो और मल्टी मिलियन डॉलर की ऑलरेडी स्टॉक्स हो। No, it takes time. हम एयरबीएनबी का बैलेंस शीट देखेंगे और मैं चाहता हूं कि तुम डेली रिलीजियसली ओनली एयरबीएनबी में ट्रेडिंग करो। मैं चाहता हूं कि तुम्हारे वॉच लिस्ट में ओनली एयरबीएनबी हो। अब एयरबीएनबी क्यों? एयरबीएनबी हमेशा कंसोलिडेट पैटर्न में रहता है और एक ट्रेडर के लिए पॉजिटिव साइन है कि आपने हमेशा कंसोलिडेट पैटर्न चार्ट्स को ही फॉलो करना है। लो वॉलेटिलिटी, जितनी ज़्यादा वॉलेटिलिटी हो, I know एक स्टॉक की जितनी ज़्यादा वॉलेटिलिटी हो, वॉलेटिलिटी हो, high risk high reward, I agree, but तुम गरीब हो, तुम्हें आगे बढ़ना है। लोगों को मत देखो कि मैंने ऑप्शन से इतना बनाया, मैं वो हूँ। नो, लोगों के डिस्कॉर्ड्स में मत जाओ, ये ऐसे चूहे की तरह बैठ के कि इस डिस्कॉर्ड में अभी आएगा कि ये लो मैं अमीर बन जाऊंगा। नो, कोई क्रिप्टो नहीं है जो तुम्हें रातों रात अमीर कर देगा। हम बात कर रहे हैं रियल ट्रेडिंग की। अगर तुम चाहते हो कि तुम पैसा लूज ना करो, ये हमारे बाबा का कौल है, हमारे वॉरेन बफेट बाबा का कौल है कि हमेशा पैसा को लूज नहीं करना। अगर पैसे को लूज नहीं करना है, you have to play smart, you have to buy blue chip. बकवास दो टके की शेयर नहीं। लोगों को मत सुनो, ओ यार पेनी स्टॉक है, खतरा लो। No, you want to play smart, क्योंकि आगे स्मार्ट लोग बैठे हैं, तुम उनके साथ जो है मुकाबला करोगे। अगर उनके साथ मुकाबला करना है तो तुम्हें स्मार्ट बनना होगा। मैं आपको सिस्टम की तरफ लेके जाऊंगा। हम एयरबीएनबी का बैलेंस शीट देखेंगे कि shahid anwar अगर इस कंपनी को रिकमेंड कर रहा है ओनली एयरबीएनबी, ऐसा करो जैसे हम मुसलमान पांच वक्त नमाज पढ़ते हैं और सुबहान से लेके अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, ऐसे ओनली एयरबीएनबी रिलीजियसली। मैं चाहता हूँ ओनली एयरबीएनबी, इधर उधर मुंह मत मारो, ओ स्टॉक ऊपर जा रहा है। नो, रिलैक्स, स्लो डाउन, अपना एक ट्रेडिंग स्टाइल चूज करो। Now I want to give you a style. मैं चाहता हूं कि तुम इस स्टाइल को अपनाओ, अंदर लेके आओ इस स्टाइल को, और इस स्टाइल को डेली तुम इसे अप्लाई करो। हो सकता है कि अगर सुबह तुमने एयरबीएनबी बाय किया, हो सकता है वो एक दिन में ऊपर ना जाए। It's okay, swing trade it. अब जो बातें मैं कहने जा रहा हूँ, स्विंग, डे ट्रेड, ये एक लंबा टॉपिक है, बट कोई रॉकेट साइंस नहीं। अगर आपने इसके बारे में सीखना है, मेरी यूनिवर्सिटी है, मैंने स्टेप बाय स्टेप सब कुछ दिखाया। बट आज की इस वीडियो में ये स्ट्रेटजीज तुम्हें गरीबी की मौत से ज़रूर बचाएगी। बढ़ते हैं सिस्टम की तरफ। जो चीज़ें मैं दिखाता हूँ उसे अप्लाई करो डेली लाइफ में। ट्रस्ट मी, तुम अपने बेड से फिर तुम्हें उठने की ज़रूरत भी नहीं। उठो, जब तुम्हारी आंख खुले, 9:30 को स्टॉक मार्केट ओपन होगा, EST टाइम, तुम करो क्या, 7-8 बजे देखो प्री मार्केट में एयरबीएनबी, तुम प्री मार्केट में भी पैसा बना सकते हो। जान दोबारा बता रहा हूँ, एयरबीएनबी के प्राइस को मत देखो कि 128 है, मैं हजार शेयरों के बारे में मत सोचो। फ्रैक्शन बढ़ते हैं सिस्टम की तरफ। किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट करने से पहले हम बैलेंस शीट देखते हैं। बैलेंस शीट को हम कैसे रीड करते हैं ये आपको स्कूल में नहीं बताया जा सकता और ना वो कभी बताते हैं। हम याहू फाइनेंस पे जाएंगे और एयरबीएनबी का एयरबीएनबी का टिकर डालेंगे। ऑलराइट, सो यहाँ पे इस ऑप्शन पे कन्वर्स कन्वर्सेशन के साथ जो स्टैटिस्टिक्स का जो है ऑप्शन है इस पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर हम नीचे आएंगे, ये कंपनी का बैलेंस शीट है और कैश फ्लो स्टेटमेंट है। सो, इतना तगड़ा बैलेंस शीट जो है ना तो तुम्हारे बिटकॉइन का हो सकता है और ना वो तुम्हारे दो टके के स्टॉक का हो सकता है। सो टोटल कैश इनके पास कितना है? दस अशारिया फिफ्टी नाइन बिलियन डॉलर। लेकिन जानते हैं कि कंपनी पे कर्जा कितना है। मेन चीज देखो कि कंपनी पे कर्जा कितना है और कंपनी के पास कैश कितना है। रेड फ्लैग हमें कहां से पता चलेगा? जब एक कंपनी पे 10 बिलियन का कर्जा हो और कंपनी के पास 2 बिलियन कैश हो। अब होगा क्या? देखो कंपनीज करते क्या है, कुछ कंपनी आईपीओ क्यों जाते हैं? Why why do they go on IPO? क्यों जाते हैं? और जब उनके पास पैसा खत्म हो जाए, कंपनी पे कर्जा आ जाए, मोस्टली कंपनीज आईपीओ जाती है और लोगों से पैसा लेके सारा पैसा कर्जे में डाल के स्टॉक नीचे चला जाता है, फिर लोग बैठ जाते हैं। अगर 10 साल लिया कंपनी ने सम टाइम तो आईपीओ में इतना पैसा कमा के अपने कर्जे को चुका के कंपनी डूब जाती है। सो, वो दूसरा टॉपिक है, उस पर बात नहीं करते, कंफ्यूज हो जाएगी तुम। अब रेड फ्लैग क्या होगा? अब यहाँ पे रेड फ्लैग नहीं है, कंपनी पे ओनली कर्जा जो है 2.3 बिलियन है, लेकिन कंपनी के पास टोटल कैश 10 बिलियन डॉलर पड़ा है। लेट्स से अगर कंपनी को खसारा होता है या कर्जदार कंपनी से पैसा मांगता है कर्जा, तो कंपनी जो है 10 बिलियन से अगर 2 बिलियन दे तो फिर भी कंपनी के पास 8 बिलियन कैश है। Your investment is safe. तुम ये नहीं कह सकते कि यार ये मेरा पैसा जो है कर्जे में दे देगी। नो, ऑपरेटिंग कैश फ्लो देखो 3.82 बिलियन।
सो, बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं, तुम इनका जो है, इनका कैश फ्लो भी अच्छा है, they are making a lot of money. Airbnb तुम्हें पता है कि लोग दुनिया भर में यूज कर रहे हैं and they are growing. So करो क्या, अब जाते हैं हमारे ब्रोकर पे। अब हम ब्रोकर पे जाएंगे। मैं चाहता हूं कि तुम इनका एक मंथ का चार्ट देखो, कितना कंसोलिडेट है। Let's say मेरा स्ट्रेटजी क्या है, मैं डिप में बाय करता हूं, यहां निकल जाता हूं, और ये डिप हर दिन आता है। Let's say अगर ये 125 पे बाय किया, 126 पे निकल जाओ, 125 पे बाय किया, एक सौ उनतीस पे निकल जाओ। ये मैं तुम्हें सेम डे की बात कर रहा हूँ, जुलाई 21 से। अगर इस डिप में बाय किया 123 पे, सेम 131 पे निकल जाओ, फिर से डिप होगा, कंसोलिडेट है। We call this consolidate. इस चार्ट को देखो, इसका सपोर्ट देखो, सब कुछ देखो, this is called consolidate. देखो ये जो सांप की तरह जा रहा है ना, सांप भी कंसोलिडेट पैटर्न पे चलता है, जुम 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 अपने शिकार तक। ये वही सांप है और ये हमेशा कंसोलिडेट पैटर्न में ही चलता है, चाहे तुम एक साल का स्टॉक लो या पांच साल की हिस्ट्री देखो, they go consolidate consolidate consolidate. तो अब होगा क्या, एक ट्रेडर के लिए खुशखबरी हमेशा ये होती है जब उसे एक टिकर मिल जाए जो कंसोलिडेट पैटर्न का हो। मेरी जान, एक शेयर बाय करो यहाँ पर 126 पे, जब 130 पे पहुंच जाए it's okay, चार डॉलर के मुनाफे से निकल जाओ। प्लस फिफ्टी अच्छा है माइनस फिफ्टी से। सो हमेशा एक स्टॉक से अगर दस स्टॉक लेते हो, सौ, अगर तुम्हारे पास दस हज़ार डॉलर, देखो मेरे पास बाइंग पावर में अभी अट्ठावन हज़ार डॉलर पड़े, तो मैं आराम से इसमें जो है अगर कल मार्केट ओपन होगा, मैं अगर इसमें जो है 400 शेयर्स भी बाय करता हूँ, 130 पे बाय नहीं करूँगा, it's peak, I will wait कि ये 127 पर आ जाए। प्री मार्केट में अगर ये 127 पे आ जाता है, मैं ख़रीद के साठ हज़ार लगा के निकल जाऊँगा। मैं ऐसे ही करता हूँ। अगर मैं मेरे ट्रेडिंग हिस्ट्री पे जाऊँ, shahid anwar हमेशा वो बात करता है जो वो करता है। सो, अगर आप मेरे ट्रेडिंग हिस्ट्री पे जाओ, if you go to my trading history, मैं डिफरेंट कंपनीज में जो है इन्वेस्ट करता हूँ। Let me show you. यहाँ पर मैंने 430 शेयर्स लिए हैं एक सौ उनतीस के, ठीक है। और यहाँ पर मैंने बेची कितने के हैं, ये सेम डे पे, ये पाँच छः मिनट का गेम होता है, पाँच छः मिनट में हज़ार दो हज़ार बना के मैं निकल जाता हूँ। मेरा सारा यही होता है, मैं सारे ट्रेड्स में जो है ओपन करके ब्लू चिप, मैं बकवास बाय नहीं करता। ये जुलाई सात की ही बात है, नाइन फोर्टी वन को, नाइन फोर्टी वन को मैंने बाय करके निकल जाता हूँ, दैट्स इट। लेकिन मैं हमेशा डॉलर कॉस्ट एवरेज भी करता हूँ। बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं, लेकिन जान मैं चाहता हूँ कि तुम हमेशा एयरबीएनबी को अपने वॉच लिस्ट में डालो और इसमें trading शुरू करो। तुम्हारे पास दो हज़ार डॉलर है, तुम्हारे पास अगर एक हज़ार है, तुम्हारे पास पाँच सौ है, अगर तुम्हारे पास दस हज़ार है, only Airbnb, that's it. Stick to it, change मत करो। अगर तुम्हें जो है आगे आ, और अपॉर्चुनिटीज़ मिलती है, बट I would say कि अगर पैसा लूज नहीं करना and you always want to make money, Airbnb, Airbnb मैं तो खुद करता क्या हूँ, मैं आपको बता देता हूँ। मैं 500 से लेके 1000 शेयर्स बाय करता हूँ। अगर मैं 126 पे 1000 शेयर्स बाय करूँ, यहाँ पर अगर मैं आराम से 131 पे निकलूँ, कितना मुनाफा हुआ? कितना हुआ? मुझे 5000 का राइट अवे मुनाफा हो जाता है, 4000 का हो जाता है, दैट्स इट। और तुम्हें क्या चाहिए? बस इस, इस स्ट्रेटजी को अपनाओ। अभी आप कहोगे शाहिद भाई ये तो आपने हमें स्ट्रेटजी बता दिया, हम अमीर हो जाएंगे। मेरे बाप का कुछ भी नहीं जाता। एयरबीएनबी मेरे बाप की कंपनी नहीं है। अगर तुम कुछ बनाओ और तुम्हें कुछ फ़ायदा हो, मेरे बाप का कुछ भी नहीं जाएगा, बस तुम्हें फ़ायदा हो जाए। ये मत कहो कि shahid anwar एयरबीएनबी का एडवर्टाइज कर रहा है। मैं एयरबीएनबी की एडवर्टाइजिंग नहीं कर रहा। उनके पास जो है कितने बिलियन पड़े हैं, एक मिनट, मार्केट कैप उनका बयासी बिलियन डॉलर है। वाओ, सोचो एयरबीएनबी किन लोगों ने शुरू किया होगा, तुम भी कर सकते हो, right? You can do the same. पर इट्स ओके, तुम इतने गैरतमंद नहीं हो, मुझे पता है, इतनी गैरतों वाली सोच तुम में नहीं आ सकती। फिलहाल ऐसा करो, रन द व्हील और जो है एयरबीएनबी में trading करो, दैट्स इट। जान अगर पांच शेयर के पैसे है, मत सोचो, पांच शेयर बाय करो जान, पांच शेयर बाय करो, it's okay. Fractions, you know, portfolio ऐसे बिल्ड होएगी, ओ, आराम आराम से होगी पोर्टफोलियो। तुम step by step baby steps लो। आज पांच शेयर खरीदे हैं, इतना पैसा इससे निकालो कि दस शेयर, दस शेयर खरीदे हैं, इतना पैसा निकालो कि इससे बीस, सौ शेयर्स तक लेके जाओ। पांच शेयर के पैसे है, उस पांच शेयर को सौ शेयर तक ले जाओ। Now you have the sticker, तुम्हारे पास स्टिकर है, कोई रॉकेट साइंस नहीं, मैंने तुम्हें स्ट्रेटजी दिया। वेट करो, वेट करो, पीक पे मत खरीदना, वेट करो डिप का, रिलैक्स, सब्र करो। जब डिप आ जाए, अगर तुम्हारे पास 500 शेयर्स खरीदने के पैसे हैं, 250 खरीदो, वेट करो। अगर दूसरा डिप होता है, डॉलर कॉस्ट एवरेज करो। डॉलर कॉस्ट का क्या मतलब है? सारे अंडे एक टोकरी में मत रखो, वेट करो कि तुम्हारे बाइंग पावर में अगर पैसे हो तो लेट्स से कि अगर तुम इसे 126 पे ख़रीदते हो, अगर 126 पे तुम अपना सारा पैसा लगा लेते हो, लेट्स से अगर स्टॉक 125 पे गिर जाता है तो फिर तुम सिर्फ शो देखोगे। अगर तुमने डॉलर कॉस्ट एवरेज किया है 126 पे, अगर तुमने आधा पैसा लगाया और 125 पे गिर जाता है और वो आधा पैसा तुम 125 पे लगा दो, होगा क्या? जब स्टॉक बैक रिवर्स करेगा 126 तक, तुम्हारा 125 वाला ट्रेड ऑलरेडी मुनाफे में होगा। You will be on profit. और जो लास्ट ट्रेड तुमने किया है तुम इवन होगे। अगर लेट्स से तुम वेट करो और तुम्हारा स्टॉक 131 पर चला जाए, तुम 10 20 टाइम्स तुम जो है मुनाफे में होगे अपने डॉलर कॉस्ट एवरेज में। That's the strategy जान। इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, रॉकेट उड़ाना नहीं है। You just have to invest smartly. इन सब्र करना होगा, सब्र सब्र सब्र। और एक ट्रेडर जब सब्र का स्टाइल अपना ले, वो ट्रेडर ज़रूर बिलियनर बनता है। Does it make sense? Good luck.